गुद मारिंग प्लेग लास, वेलकम तु दू अवर्म लाइन क्लासे प्रेजेंटेट बाइ एम पब्लिक स्कूल आज आपका टर्ण है जी के बुग, तो बचो निकालिए अपनी माई लिटिल पिच्चर बुग आज हम फेज नंबर 14 ओपन करेंगे और उसका टॉपिक है गार्डन बगीचा ठीके उसके बारे में आपको मैं यहां पर बताने जा रही हूँ और देखो जैसे यहां पर हमारी पिच्चर दी हुई है बगीचे में क्या क्या यूज होते हैं उसके मैं नेम आउट करू या बगीचे में कूडा बगीचे में कूडा यहां जेता हैं तो हम यहां आता है लेवोव मिन पत्ति ठीक है और shovel means belcha ठीक है shovel means belcha जैसे कि belcha का भी हम इसमें बगीचे में यूज करते हैं स्प्रिनिकर means होता है पानी का छिड़काव करने वाला ठीक है पानी का छिड़काव जैसे कि अगर हम उसको बीच में ही हम उसका बटन दबा लेते तो फिर वो चारो तरफ अपना आप से ही गूम गूम कर पानी का छिड़काव करता है बगीचे में ठीक है गॉल ब्राउन बिन्स वेका है ठेला अगर हम जैसे कि बगीचे में कुछ भी हम कटिंग करते हैं तो उसका जो बदल लगी एक्स्ट्रा जो हमारी बगीचे में आगे तक पहुचाएंगे तो वहां के लिए भी हमारी यूज़ उता है फ्लावर में फूल बगीचे में आप अच्छे नहीने तरीके के फूल देखते हो हम जो लगाते हैं वह फ्लावर ठीक है सेजर में कैची यह बगीचे में कटिंग करने के लिए पेड को सुंदर बनाने के लिए तो उसके लिए कैची होती है उससे हम कटिंग कर दें पेड कोदों की और बहुत अच्छे से कटिंग हो के और वह बहुत सुंदर लगते हैं प्लांट मिन्स पोधा जैसे कि हम बगीचे में पोधा लगाते हैं ठीक है और भूश मिन्स शूप मतलब वो एक घास का जो पहाड होता है उसको क्याते हैं बूश हाउस पाइप जो हमारे घर में पाया जाता है अब आपको समझ में आ गया हेज हेज मिन्स होता है बचाव यह भी एक तरह का पहाड होता है ठीक है हज मिन्स होता है बचाव मतलग एक तरह का पहाड होता है उसको हम बगीचे में ही देखते हैं वह घास की डबल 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 उपर नीचे चरती जाती है तो वह तरह का पहाड बन जाता है ठीक है लगाते हैं तो यह दो एक रहना होता है तो वह प्लांट पोधा तो यह यह पाए अच्छे से पढ़ना पॉद्ध में करणी पॉद्ध में अच्छे से अप्लांट पड़ने होता है और बहुत अच्छे से एक बार लर्ण करना एक बार आप खुद से पढ़ें थैंक यू बच्चो अब मिलते हैं नेक्स क्लास में